आपको करवाने वाले हो इस प्रेइप इंटिंग और इस प्रेइप इंटिंग में आगे मैं आपको इस टेंसर के बारे में बताऊंगे कि कैसे हम इस टेंसर का यूज करते हैं आज हम लोग इस प्रेइप इंटिंग कर रहें इस प्रेइप इंटिंग के लिए सबसे पहले आप अपनी जिस भी सीट पर आप ट्रॉव कर रहे हैं उस पर लिखेंगे 25.9.20 और सबसे ओपर टॉपिक इस प्रेइप इंटिंग ठीक है और सबसे अभी मैं पहले आपको पेंटिंग करके बताते हैं फिर मैं आपको इसके कटिंग करना बताओंगे देखिए मेरे पास कुछ हैं बियर्ड लायन जिराफ ट्री हार्स अलिफेंट और माउंटेन आज हम लोग करेंगे माउंटेन की ठीक है इसको सीट पर रखेंगे और इस पर करेंगे इस्प्रे पेंटिंग इस्प्रे पेंटिंग लिए चाहिए होंगे आपको वाटर कलर कालर पैलेट और आपको टूथ प्रस ठीक है माउंटेन के लिए हम लोग ब्राउन कलर चाहिए तो हम राड और ग्रीन को मिक्स करेंगे तो यह ब्राउन कलर बन जाएके दिखिए ठीक है यह कौन सा कलर बना ब्राउन कलर इसमें ग्रीन कम लेना है एच रैड जादा लेना है तो हमारा ब्राउन कलर रैडी है और हम इसको इसप्रेज पर लेगे एक और किसी राफसीड़ पर पैले करके देख लेगे कहीं जादा लिकविड तो नहीं है सबसे पहले राफसीट़ा में का करना है अपना हैंज said नेसे अपसे डाउन की तरब के लिए आपने क्या करना प्रैसिंग करना नहीं हुआ अच्छ ऽुछ मी Türkiye करना है तो आपनोंट्री को करें तरे करने किक्षू प्रैस करना है और उसरिज करना मिपकल ऑप आपनोंड देश्ट से मैं के कास मांट्र करना है। कि इस्प्रे करना है कि आप इसकी अपने च्वाइस के अकॉर्डिंग बहुत सारे कि इस्टेंसल्स बना सकते हैं यह दिखिए मॉन्टीन डान है ठीक है और आप इस पर कि इसको मैंसिंग करिए मॉन्टीन ठीक है अभी मैं आपको इस्टेंसल्स बनाना सिखाती हूं पर पराना कार्ट बोड पड़ा हुआ है यह पेस्टल सीठ है मैं इस पर मॉन्टीन की इमेज ड्रॉव करके और उसको कटिंग करके निकारूंगी और उसको बताती हूं कि कैसे यह देखिए यह किया हमने इसकी कटिंग कर निकाल लेंगे यह लाइन ड्रॉव कर दी और आपने क्या करना है इसको कटिंग करने के लिए आपने सीजर का यूज करना है यह देखिए मैंने मॉन्टिन बनाया है आप इसको कटिंग कर सकते हो अपने पैरंस की कोई भी अपने हाथ से नहीं करेगा पैरंस के हाथों से इसे वाक करवाएंगे कटिंग करने के लिए ड्रॉव आप करेंगे कटिंग पैरंस करेंगे ठीक है अगर बाइचान्स आपके पास पेपर कटर नहीं है तो आप क्या करेंगे आपने एक साइट से आपने करना है कटें पेपर की पेपर सीजन नहीं है तब की बात कर रहीं मैं कटर नहीं है जब आपके पास तो आपने क्या करना माउंटेन इसको पूरा नहीं कट करना है और कहीं पर भी आइश्टा कट नहीं लगना चाहिए देखिए यह देखिए यह आपका स्टेंसूस का सेप आगे यहां पर आप क्या करेंगे और आपो मांटिन की बाहर आपकर करना है तो आप वह कर सकते हैं अगर आप paramantre की के बाहर आपके keeping करने केमे रहं है तो फूल है पकूल लिंगे आप कर देखिए उसकी कॉर्नर पर भी यह का है जैसी पेस्ट हो जाएगा इसको मैं बैक साइट से भी ठीक यह बन गए आपका पूरे माउंटिन का यह आपका जॉइंट भी हो गया और कोई अब इसके उपर करते हैं अब इम बता रहे हुए यह वाला जो हम लोगों ने यह भी बनाया है यह भी उतना ही करता है जितने की पहले वाला कर रहा था ठीक है बस इसमें क्या है आप साइज अपनी च्वाइस के अकॉर्डिंग कर सकते हैं जितना साइज आपको चाहिए आप उतना ही साइज इसमें बढ़ा सकते हैं ऐसे आपने अपने हैंड से प्रेस करना है सीट को आप से डाउन की तरफ आपने थाम को यूज़ करना है देखी यूज़ करने है देखी अर्चे नहीं ही इसके कटथ है उस्से भी आप एसे कर सकते हूं आपके पास दो तो स्टैंसलो कर सकते हूं के देख वाला ऐसा थोड़ा हाइट करने है आपको मांटेन हइट करना करना है वह थोड़ा हाइट करना है कि आपको मांटेन हाइट करना है कि मांटेन के बाहर से जितना भी आप स्प्रे करेंगे इसके बाद देखें आपके पास पूरा एक अच्छा सा है मांटेन का इमेज निकल के आगे कि अब इसको जैसे उठाएंगे देखिए दोनों ही तरके से स्प्रे पेंटिंग सेक्सेस्पूल है तो आप लोगों ने ऐसी वाक करना है ओकी क्लास आज के लिए थैंक्यू और अपना काम अच्छे से करेंगे